Hello student, this is Kaushal and welcome to English point. तो आज की क्लास में वॉइस के एक्सरसाइज है और यहाँ पर जो टोटल सेंटेंस है वॉइस की वो होगी आज 10। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास को। उसके पहले मैं बता दूं, यदि आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लें। और साथ ही साथ बेसिक english grammar का एक बैच चल रहा है और यूपी टीजीटी पीजीटी के जो भी स्टूडेंट हैं जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी छोटा सा बैच चल रहा है बहुत ही कम फीस में। तो यदि आप लोग चाहें तो उसे ज्वाइन कर सकते हैं। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। और इस सीरीज में हम अपने 40 सेंटेंस कंप्लीट कर चुके थे, तो आज 40 से ऊपर अपने सेंटेंस को बढ़ाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले सेंटेंस लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है अपना 41 एंड 41 में आपको बताना है कि राइट वॉइस क्या होगा यहाँ पर इस क्वेश्चन का। तो क्या लिखा हुआ है, bravery and loyalty were awarded by the king. तो सेंटेंस को हम ध्यान से देखें तो हमें क्या पता चलता है, सेंटेंस ऑलरेडी आपका पैसिव वॉइस में लिखा हुआ है। ठीक है ना, कौन सा पैसिव वॉइस है ये, पास्ट इंडेफिनिट टेंस में पैसिव वॉइस है। तो इसका एक्टिव वॉइस क्या होगा, सब्जेक्ट क्या बनाएंगे हम, सब्जेक्ट बना देंगे the king. तो यहाँ पर देखो reward the king the king. तो सिंपल है, हम सबसे पहले यहाँ पर दो ऑप्शन को एलिमिनेट कर देते हैं। ठीक है, अब हमारे पास दो ऑप्शन बचती है। अब यहाँ पर क्या राइट आंसर होगा, तो पास्ट इंडेफिनिट में सब्जेक्ट के बाद सीधा वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज होती है। और बस देख लो यहाँ पर है the king rewarded bravery and loyalty या the king gave a reward for a bravery and loyalty. तो देखो यहाँ पर गिव वर्ब का यूज तो कहीं क्वेश्चन में हुआ नहीं है ना पैसिव वॉइस में। तो राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर 2 क्वेश्चन नंबर 41 में। चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 42 एंड 42 में है I remember them taking me to the zoo. ठीक है, मैं उन्हें याद दिलाता हूँ taking me to the zoo, मुझे जू में ले जाने के लिए। तो सेंटेंस को ध्यान से देखो कि हम इसे कैसे पैसिव वॉइस बनाएंगे क्वेश्चन नंबर 42 में। अब यहाँ पर देखो रिमेंबर का पैसिव वॉइस तो नहीं बनेगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पर जो आपका ये पार्टिसिपल यूज हो रहा है बस इसी को आप पैसिव वॉइस बना दो। ठीक है ना, आप कैसे बनाएंगे यहाँ पर आप I remember having been taken to the zoo या I remember to be taken या फिर I remember being taken या फिर I remember I was taken. तो यहाँ पर देखो आपका क्या लिखा हुआ है, आपका ING form लिखा हुआ है। तो राइट आंसर आपका होगा क्वेश्चन नंबर 42 में option number 3, I remember being taken to the zoo. ये होगा आपका राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 42 में। ठीक है ना, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 43 एंड 43 में है आपका एक्टिव वॉइस लिखा हुआ है, the news surprised us. News ने क्या किया, हमें सरप्राइज किया। आपको बनाना राइट आंसर यहाँ पर राइट passive voice क्या होगा, we are surprised at the news, या फिर we were surprised by the news, या फिर we are surprised by the news, या we were surprised at the news. कौन सा ऑप्शन राइट है? तो सबसे पहले टेंस देखो, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, यहाँ पर सरप्राइज वर्ब है, जबकि passive voice बनाएंगे तो यहाँ पर बाई का यूज नहीं किया जाएगा, इन दोनों को हटा देते हैं क्योंकि सरप्राइज के साथ हमेशा एट प्रपोजिशन फॉलो होता है। अब बताओ कौन सा राइट है, पास्ट इंडेफिनिट है तो प्रेजेंट इंडेफिनिट का पैसिव नहीं बनेगा। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 4 क्वेश्चन नंबर 43 में, तो we were surprised at the news. Clear? Okay, next है क्वेश्चन नंबर 44 एंड 44 में है Mahmood gave me a pen. Mahmood ने मुझे एक पेन दिया। कौन सा टेंस है? Past indefinite tense. Passive voice बनाना है कि राइट passive voice क्या होगा क्वेश्चन नंबर 44 में। क्वेश्चन नंबर 44 में राइट passive voice क्या है, जल्दी से कमेंट करो। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो देखो आपका इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट दोनों लिखे हुए हैं। तो यहाँ पर क्या होगा right answer, I was given a pen by Mahmood, या I am given a pen by Mahmood, या I had given a pen by Mahmood, या a pen is given to me by Mahmood. तो सेंटेंस को देखो, सेंटेंस पास्ट इंडेफिनिट में है, वाज वर्ब का प्रयोग किया जाएगा, यहाँ पर एम है, यहाँ पर हैड है, यहाँ पर इज है। राइट आंसर क्या यूज होना है, ऑप्शन नंबर 4 क्वेश्चन नंबर 44 में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, और इसका तो आपको मालूम है कि राइट आंसर ऑप्शन नंबर 1 है क्वेश्चन नंबर 44 में। नेक्स्ट है question number 45 and question number 45 में mister Mukherjee teach us English. Tense कौन सा है? Present simple tense. दो ऑब्जेक्ट हैं आपके पास यहाँ पर, ये ऑब्जेक्ट है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट है आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। तो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को हम बना सकते हैं सब्जेक्ट, अस का क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा। टेंस देख लेते पहले, टेंस कौन सा आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, ये इंग्लिश से ही बना सकते हैं लेकिन ये पास्ट इंडेफिनिट है तो इसे हटा देते हैं, ठीक है। अब प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के passive voice में आपको क्या करना है, is M R के साथ आपको वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा आपका क्वेश्चन नंबर 45 में, तो राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 4 यहाँ, क्लियर।
चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपका 46 एंड 46 में somebody has stolen his purse, किसी ने उसका पर्स चोरी कर दिया। टेंस है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस और एक्टिव वॉइस लिखा हुआ है। आपका जो ऑब्जेक्ट है ये है आपका his purse, his purse को बना दो आप सब्जेक्ट। अब प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में आपका क्या होना है, हैज और हैव के साथ बीन का यूज होगा और वर्ब की थर्ड फॉर्म, ठीक है। तो अब देख लो has been stolen, had been stolen, had been stealing या फिर have been stolen. तो सिंपल है, have been नहीं होगा क्योंकि ये प्लूरल है, हैड बीन नहीं होगा और स्टीलिंग तो स्ट्रक्चर ही नहीं है। अच्छा present sorry past perfect progressive tense, लेकिन ये नहीं होगा, पैसिव नहीं होगा, एक्टिव वॉइस में आता है। और ये डूअर भी गलत है इसका क्वेश्चन ऑप्शन नंबर 3 में, ऑप्शन नंबर 2 भी गलत है और राइट आंसर है आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर 1, ठीक है। His purse has been stolen, उसका पर्स चोरी हो गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 47। 47 में है she looks after the child. Tense कौन सा है, प्रेजेंट सिंपल टेंस, और यहाँ पर आपको बताना राइट आंसर क्या है। The child आपका क्या है, the child है आपका ऑब्जेक्ट, इसको बनाओ आप सब्जेक्ट, ठीक है। टेंस कौन सा है, प्रेजेंट इंडेफिनिट। लुक आफ्टर मतलब क्या होता है, लुक आफ्टर फ्रेजल वर्ब है जिसका मतलब होता है आपका देखभाल करना, ठीक है, यानी टेक केयर ऑफ। तो यहाँ पर देखो present the child are looked होगा, वर लुक्ड होगा या फिर is looked after, और सी का हो जाएगा इधर हर। तो राइट आंसर क्या है क्वेश्चन नंबर 47 में, तो यहाँ पर जो राइट आंसर है ये है आपका option number 3, the child is looked after by her. ये नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है आपका 48 कि honey is made by bees. Honey किसके द्वारा बनाया जाता है, बीज के द्वारा। जनरल सेंस है तो जनरल सेंस है तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में लिखा हुआ है, लेकिन ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का passive voice है। यहाँ पर is M R के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, जो डूअर है ये तो पीछे लगा हुआ है, तो अब इसको आप एक्टिव वॉइस बनाओ, बी हो जाएगा। और प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में सब्जेक्ट के बाद सीधा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज होता है और एस या ES यदि सिंगुलर थर्ड पर्सन है तो यहाँ पर जो राइट आंसर होगा bees made, bees are making, bees make या मेक्स। तो बीज आपका प्लूरल नाउन है, प्लूरल सब्जेक्ट है, एस या ES का यूज नहीं होगा। राइट आंसर होगा 48 में ये होगा आपका option number 3, bees make honey. And next है क्वेश्चन नंबर है 49 एंड 49 में क्या है, the walls had not been decorated by us. जो वॉल्स हैं वो हमारे द्वारा डेकोरेटेड नहीं की गई थी। पास्ट परफेक्ट टेंस है, लेकिन यहाँ पर बी वर्ब ऑलरेडी है, वर्ब की थर्ड फॉर्म, यानी कि ये सेंटेंस पास्ट परफेक्ट टेंस में आपका पैसिव वॉइस लगा हुआ है। क्या बना हुआ है? पास्ट परफेक्ट टेंस में पैसिव वॉइस। अब एक्टिव वॉइस में क्या होगा? बी वर्ब हट जाएगी, ठीक है, हैज not decorated होगा या हैड not decorated होगा या have not been decorating होगा या हैड not been decorating होगा। क्या होगा राइट आंसर? तो राइट आंसर होगा आपका यहाँ पर option number 2, question number 49 में, we had not decorated the walls. Okay, and next है question number 50, I can teach Nalini, मैं नलिनी को पढ़ा सकता हूँ। मॉडल वर्ब का यूज हुआ है, एक्टिव वॉइस है। अब कोई भी मॉडल वर्ब आपकी हो, चाहे can, could, may, might, must, will, would, shall, should etcetera, इसके बाद आप बी वर्ब लगाओ, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाओ और इसके ये हो जाएगा आपका पास्ट, सॉरी ये हो जाएगा आपका पैसिव वॉइस। नलिनी आपका ऑब्जेक्ट है, इसको बनाओ आप सब्जेक्ट बना हुआ है, कैन का can he रहेगा, कुड नहीं करना है, तो ऑप्शन नंबर 2 हटा देते। इसके साथ बी वर्ब भी आएगी, ऑप्शन नंबर 1 हटा दो, यहाँ पर बी वर्ब है लेकिन वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, यहाँ पर आपका लिखा हुआ है थर्ड ऑप्शन में फर्स्ट फॉर्म है, तो वो सही नहीं है। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा option number 4, Nalini can be taught by me, ये होगा यहाँ पे राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 15। चलिए आज की क्लास में दोस्तों इतना ही। I hope class आपको अच्छी लगी होगी और आप लोग English point ऐप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, या फिर आप प्ले स्टोर से सीधा इसे डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर आपको कई सारे बेनिफिट्स भी मिलेंगे। Thank you for watching.